पर बात कर रहा हूँ Guyana नाम के देश की। इस देश के साथ बहुत ही जल्द भारत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैक्ट साइन करने वाला है ऑयल और गैस सेक्टर को लेकर। नाउ सबसे पहले तो ना ये जान लो कि ये छोटा सा देश जिसकी आबादी आठ लाख है, इसकी आबादी का 40 परसेंट के आसपास तो आपको इंडियन एथनिसिटी का मिलेगा। जी हाँ, ये छोटा देश जो भी आपको मैप में दिखाऊँगा, ये British एम्पायर के अंडर था और उस दौरान बहुत सारे इंडियंस इंडिया से माइग्रेट करके यहाँ पर गए थे और आज के समय यहाँ पे ये बस चुके हैं। इसी वजह से आप देखोगे कि हिंदुइज्म यहाँ पर सेकंड मोस्ट प्रैक्टिस रिलीजन है। रिलीजन के हिसाब से 62 परसेंट आबादी यहाँ पर फॉलो करती है क्रिश्चियनिटी और 24 परसेंट एक्चुअली पच्चीस परसेंट के आसपास फॉलो करती है हिंदुइज्म। ना यहाँ पे आप देख पाओगे ये वर्ल्ड मैप है और ये है हमारा प्यारा भारत। इंडिया अलग ही लगता है अर्थ पे। कभी कोई एलियन स्पेसशिप आएगी अलग ही देखेगी कि एक डायमंड शेप्ड कंट्री है, कंप्लीटली अलग लुक आती है इंडिया की। खैर Guyana को अगर हम देखें मैप पे तो यहाँ पे आप देख पाओगे ऑल द वे इंडिया से पूरा आपको धरती से पीछे जाना होगा, ठीक है। कई ओशंस पार करके यहाँ पे आपको मिलेगा Guyana देश साउथ अमेरिका में। ये नीचे यहाँ पे Brazil हो गया और Brazil के सीधा नॉर्थ में यहाँ पे ये है Guyana. आठ लाख की आबादी का देश है। भारत ने पिछले कुछ सालों में Guyana की बहुत हेल्प करी है, चाहे वैक्सीन का मामला हो और दवाइयों का मामला हो, काफ़ी बार फूड एड भी यहाँ पर भेजी है। और इसलिए एक बार को Guyana के विदेश मंत्री ने ये कहा था भारत के बारे में, इंडिया एक ग्लोबल लीडर की तरह काम कर रहा है, ये कहा है Guyana के विदेश मंत्री ने। बाद में इनकी एक और वीडियो भी है जहां पर उन्होंने ये कहा है कि इंडिया एक्चुअली कई ग्लोबल इंस्टीट्यूट्स को आउटस्ट्रिप कर रहा है। Now Guyana के जो विदेश मंत्री हैं, इवन इनके जो बाकी मिनिस्टर्स हैं, भारत के बारे में इतनी अच्छी बातें इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हाल ही में ना Guyana को बहुत बड़े स्केल पर ऑयल मिल गया, कच्चा तेल। यहाँ पे आप देख पाओगे वॉल स्ट्रीट जर्नल का आर्टिकल है, world's biggest new oil find turns Guyana upside down. हाल ही में क्या हुआ कि मिलियंस ऑफ टन्स का यहाँ पे ऑयल का रिजर्व मिला है। छोटा सा देश है, एनुअल बजट इनका 1.4 बिलियन डॉलर का होता है। रातों रात इनको इतना तेल मिल गया कि इनको समझ नहीं आ रहा कि क्या करे। अब तेल देखिए मिल तो गया है और तेल को मिले हुए काफ़ी साल हो गए अब, मगर आज भी ना Guyana अपना फ्यूल इंपोर्ट करता है। ध्यान दीजिएगा मैं क्या कह रहा हूं, कच्चा तेल होते हुए भी अपना फ्यूल पेट्रोल डीजल जो ये इस्तेमाल करते हैं ये इनको बाहर के देशों से खरीदना पड़ता है। क्यों? क्योंकि कच्चा तेल होते हुए भी ना इन्हें कच्चे तेल को रिफाइन करना आता नहीं है। और जो अमेरिकन कंपनियां हैं प्राइमरली एक्सॉन, वो काफ़ी बार इनको एक्सप्लॉइट करती है, बहुत ज़्यादा ख़राब डील्स देती हैं और इसलिए एक्सॉन और Guyana की सरकार के बीच में हाल ही में काफ़ी डिफरेंसेस आ गए थे। तो इसलिए Guyana अब क्या है कि नॉर्थ अमेरिका के बियॉन्ड बाकी कंट्रीज़ में जहां पर ऑयल रिफाइनरी की कैपेसिटी है, जहां पर ऐसी कंपनियां हैं जो बड़े स्केल पर रिफाइनरीज बना सकती हैं, उनसे कोऑपरेशन की बात कर रहा है। Guyana चाहता है कि इंडिया इनके देश में इन्वेस्टमेंट करे, इंडिया की कंपनियाँ इन्वेस्टमेंट करे, यहाँ पर रिफाइनरियाँ बनाए, कच्चा तेल उससे Guyana प्रोसेस करे और यहीं से पेट्रोल डीजल बनाकर Guyana एक्सपोर्ट करे। और अगर ये हो जाता है तो मैं आपको बता रहा हूँ, Guyana जो देश है ना, ये साउथ अमेरिका का जीडीपी पर कैपिटा के हिसाब से अगर मैं बात करूँ, रिचेस्ट कंट्री बन सकता है। It can become the jewel of South America, क्योंकि ऑयल डिस्कवरी यहाँ पर बहुत बड़ी हुई है और पोटेंशियल कमाल का है, बड़ी आबादी है, a lot can happen here. और देखिए, इंडिया की तरफ थोड़ा सा रुझान इसलिए भी है क्योंकि बहुत सारे इंडियंस British एरा के टाइम में सिंस इंडिया से माइग्रेट होकर गए थे Guyana में, तो उनके फैमिली कनेक्शंस बने हुए हैं आज भी। तो इसलिए इनकी सरकार में, बिजनेस कम्युनिटी में आज भी एक काफ़ी इंटरेस्ट है कि इंडिया के साथ बिजनेस किया जाए। और Guyana एक बहुत यूनिक कंट्री है। आपने मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, क्रिकेट में वेस्ट इंडीज़ का नाम सुना है? वेस्ट इंडीज़, वेस्ट इंडीज़ की टीम आती है जी, एक टाइम पे बड़ी स्ट्रांग होती थी, आज के समय उनकी टीम काफ़ी वीक है, मगर इंडिविजुअल लेवल पे जो उनके क्रिकेट प्लेयर्स हैं बहुत स्ट्रांग रहते हैं। हमारे देश में जो इंडियन प्रीमियर लीग होता है उसमें वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर्स की काफ़ी डोमिनेंस रहती है। तो वेस्ट इंडीज़ नाम का अपने आप में कोई देश नहीं है, ये एक ग्रुप ऑफ कंट्रीज है, उनमें से एक देश है Guyana. तो यहाँ पे आप देख पाओगे जब हम बात करते हैं वेस्ट इंडीज़ की तो ज़्यादातर इन सब कंट्रीज़ की बात चल रही होती है, बारबेडोस, जमैका, उसके अलावा यहाँ पर Guyana ये हो गया। तो Guyana एक ऐसा देश है जहाँ पर एक टाइम पर British एम्पायर का राज था और इंडियंस ने यहाँ पर बहुत माइग्रेशन करी। और साउथ अमेरिका का अकेला देश है Guyana जहाँ पे एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्रिकेटिंग culture है। आईपीएल को लोग बहुत फॉलो करते हैं यहाँ पे अगेन, तो इसलिए इंडियंस को पता नहीं है Guyana के बारे में इतना, बट ये एक ऐसा कंट्री है जो फ्यूचर में इंडिया के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश हो सकता है, क्योंकि एक बार यहाँ पर रिफाइनरी सेटअप हो गई तो कल को बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं ये हम इंपोर्ट भी कर सकते हैं Guyana से, कच्चा तेल डायरेक्टली भी हम परचेज कर सकते हैं Guyana से, नेचुरल गैस परचेज कर सकते हैं। There is tremendous possibility. और ऑलरेडी ट्रेड देख रहा था दोनों देशों के बीच में, ये 300 परसेंट तक ऊपर उठ चुका है और इसकी जो ट्रेजेक्ट्री है आप देखोगे आने वाले सालों में लगातार अपसाइड ही रहेगी। तो साउथ अमेरिका में मैं आपको बता दूं, इंडिया के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेंडली कंट्री रहने वाला है Guyana. ये न्यूज़ में भी काफ़ी रहेगा, तो इसके बारे में याद रखिएगा। करेंसी ये लोग यूज़ करते हैं डॉलर।